हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। देखिए, आज का जो हमारा मेन वीडियो है कि best application for lecture videos recording, जिसमें मैं आपको Opencamera के बारे में बताने वाला हूँ, उस पर आगे मूव करने से पहले एक बार थोड़ी सी देर के लिए ज़रूर ध्यान दीजिएगा। अगर आप या आपके फैमिली मेम्बर्स में से या कोई फ्रेंड प्रिपरेशन करना चाहता है आईआईटी JAM एंट्रेंस की अनअकैडमी के ऊपर, तो आपके लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है अनअकैडमी की तरफ से कि इसका जो सब्सक्रिप्शन है उसके ऊपर price hike होने वाली है सिर्फ चार पाँच दिनों में ही। चार दिन बाकी हैं और उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। अगर आपको price hike होने से पहले ही उसका सब्सक्रिप्शन लेना है और एक्स्ट्रा चार्जेस पे करने से बचना है तो आप खुद को जाकर एनरोल कर सकते हैं और price hike होने से पहले ही उसका सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। ये कुछ दिन के, कुछ दिन का टाइम अभी आपके पास में बाकी है। उसी के साथ में अनअकैडमी की तरफ से ही अगर आप लोग ऑलरेडी प्रिपरेशन कर रहे हैं, उसके ऊपर सब्सक्रिप्शन ले चुके हैं या ले रहे हैं, तो 28 अप्रैल से कुछ न्यू बैचेस शुरू हो रहे हैं GAT-B के लिए, आईआईटी JAM के लिए, Physics, Chemistry, बायोटेक्नोलॉजी, Mathematics वगैरह में। तो आप जाकर खुद को एनरोल कर लीजिए और इन बैचेस का फ़ायदा उठाइए। आपको सारा स्टडी मटेरियल मिलेगा अनअकैडमी के ऊपर। साथ ही में अगर आपको चाहिए आपके अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन के ऊपर दस परसेंट का डिस्काउंट, तो यहाँ पर आपको एक कोड नजर आ रहा होगा CHALKTALK10, आप उसको जैसे ही referral code वाले सेक्शन में डालेंगे आपको पूरा दस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। चलिए अब अपने मेन वीडियो में आगे चलते हैं कि हम Opencamera को कैसे यूज़ कर सकते हैं और उसको यूज़ करके बहुत अच्छे लेक्चर वीडियोस हम कैसे शूट कर सकते हैं एकदम प्रोफेशनल वे में। फ्री का एप्लीकेशन है एंड्रॉयड वालों के लिए, आई ओ एस यानी आईफोन वालों के लिए अलग मेथड है, उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। तो आई हमारा जो Opencamera है उसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स लोगों को फेस करनी पड़ती हैं। टीचर्स का टेक्निकल हैंड इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होता है, तो उनको कुछ प्रॉब्लम्स जैसे कि कभी उनके फेस के ऊपर फोकस चला जाता है, कभी पीछे white बोर्ड के ऊपर फोकस जाता है, कभी जो है उनके वीडियो में ब्राइटनेस बहुत ज़्यादा हो जाती है कि पीछे लिखा हुआ बिल्कुल नहीं दिखता, वाइट वाइट हो जाता है, कभी डार्कनेस हो जाती है कि उनके फेस के ऊपर बहुत कम लाइट आती है और फेस एकदम डार्क हो जाता है। इस तरह की प्रॉब्लम्स, फिर उनका जो साइज़ है वीडियो का वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। ये सारी प्रॉब्लम्स हैं, इन प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन आपको आज इस वीडियो में मिल जाएगा। इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिएगा और अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूंगा। अगर आप टीचर हैं तो आपकी ज़रूर हेल्प करूंगा, आप लोग हमारे लिए बहुत कुछ करते हैं। तो आज के वीडियो में शुरू करते हैं, हम अपने स्क्रीन के ऊपर चलते हैं। अनअकैडमी अपना जो Opencamera, सॉरी Opencamera का जो इंटरफेस है, बार बार मेरे मुँह से अनअकैडमी निकलता है क्योंकि मैं उस, मेरा कोलेबोरेशन है उन लोग के साथ में, मैं वहाँ लाइव क्लासेस भी लेता हूँ और काफ़ी सारी चीज़ें, कोई बात नहीं, सॉरी। तो Opencamera जो है उसका इंटरफेस देखते हैं और मैं आपको सारी चीज़ें बतानी शुरू करता हूँ वन बाय वन। तो ओके, ये हमारा आ गया है, अब स्क्रीन के ऊपर आ गए हैं हम। Opencamera ऐप मैंने खोल ली है।
उसमें आपको कुछ सबसे पहले कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा। सबसे पहली चीज़ जो आपको करनी है, यहाँ पर एक वीडियो का बटन है, इसके ऊपर प्रेस कर देना है। अब आपका जो ऐप है वो वीडियो मोड पर लग गया, लेकिन अभी ये बिल्कुल एकदम डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स पर है। मैं इसमें जाकर वीडियो रिकॉर्ड करूँगा तो कुछ कुछ चीज़ों की गड़बड़ होगी। जैसे कि मैं अभी आपको इसके सामने हाथ ले जाकर दिखाऊंगा तो कभी जो मैं इसके वीडियो कैमरे के पास लेके आऊँगा ब्राइटनेस कम हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी, शायद इसमें आपको थोड़ा बहुत महसूस हो रहा होगा। कम कहीं भी आप टैप करेंगे वहाँ फोकस हो जाएगा, इधर टैप करेंगे यहाँ फोकस हो जाएगा। इस तरह की प्रॉब्लम्स हैं। और ये फोकस जो है ऑटोमेटिक मोड पर होता है, ए पर होता है पहले सेट जो होता है। हाथ ऐसे करूँगा, हाथ के ऊपर फोकस लेके जाता है, कभी पीछे फोकस लेके जाता है। तो इस तरह की चीज़ें आपको फेस करने के लिए मिल रही होंगी। तो ये बहुत कॉमन सी प्रॉब्लम्स हैं, इनका सॉल्यूशन क्या है। वीडियो मोड पर लगाने के बाद में सबसे पहले आपको यहाँ पर एक सेटिंग्स का बटन नज़र आ रहा होगा, इसके ऊपर प्रेस कर देना है। उसके बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और वीडियो सेटिंग वाले ऑप्शन में जाना है। यहाँ से वीडियो रेजोल्यूशन को आपको चेंज करके 1920 1080 16:9 जो आपका ये हायर रेजोल्यूशन दिखा रहा हो फुल एचडी का, इसके ऊपर सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप इस पर सिलेक्ट करके रखेंगे तो आपकी वीडियो का साइज़ भी इतना ज़्यादा नहीं होगा और आपकी वीडियो की क्वालिटी भी अच्छी रहेगी। उसके बाद में नीचे से और थोड़ा स्क्रॉल करेंगे आप, आपको एक ऑप्शन यहाँ पर नज़र आएगा ऑडियो सोर्स। ऑडियो सोर्स के ऊपर जैसे ही आप ओके करेंगे, यहाँ पर एक्सटर्नल Mic के ऊपर आप सिलेक्ट कर दीजिए। अब आपका जो फ़ोन है वो जो आपने Mic कनेक्ट किया है बोया का एम वन या कोई बाहर से आपने वायर वाला Mic कनेक्ट किया है, वहाँ से ऑडियो को उठाएगा। एक इंपॉर्टेंट बात और ये है कि अगर आप लोग इससे अपना ब्लूटूथ Mic कनेक्ट करना चाहते हैं तो ब्लूटूथ Mic कनेक्ट इससे नहीं होता है। चलिए देखिए, उसके बाद में अब मैंने अपना वीडियो का रिजोल्यूशन और Mic की सेटिंग्स आपको बता दी। उसके बाद आपको आगे क्या करना है, यहाँ पर तीन डॉट्स नज़र आ रहे हैं, आप चाहें तो रिजोल्यूशन यहाँ से भी सेट कर सकते हैं, लेकिन कोई बात नहीं, एक बार अंदर से सेट कर लेंगे, यहाँ पर ऑटोमेटिकली आ जाएगा। तो आपका यहाँ पर ये तीन चार ऑप्शन नज़र आ रहे होंगे, एक ए बना हुआ है, एक फ्लावर है, एक लॉक वाला बटन है और एक यहाँ पर कुछ सी टाइप का बना हुआ है। तो आपको क्या करना है, बेसिकली ये इन्फिनिटी का साइन होगा, पूरा नहीं नज़र आ रहा है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर लॉक वाले बटन पर ओके कर देना है। अब आपका फोकस लॉक है। उसके बाद जब आप अपने ऐप को खोलेंगे, फोकस लॉक कर दिया। अब आप एक बार जहाँ टैप करेंगे आपका फोकस वहीं के वहीं पर लॉक हो गया। आपका ऐसा नहीं होगा कि कभी आपके जो ब्लर हो जाते हैं अल्फ़ाबेट लिखे हुए, कभी आपका फेस को ब्लर कर देता है, कभी पीछे बोर्ड को ब्लर कर देता है, वो सारी दिक्कत नहीं आएंगी। मैं हाथ को कितना ही भी पास लेके आऊँ, फोकस नहीं करेगा हाथ के ऊपर, बोर्ड के ऊपर ही सारा फोकस रहेगा। ओके, तो इसका ये फ़ायदा हो गया। प्लस दूसरी बात ये है, अभी जैसे कि कभी ये ब्राइटनेस कम कर रहा होगा, कभी ज़्यादा कर रहा होगा, आपको थोड़ा बहुत फील हो रहा होगा वीडियो में, तो ये ये बहुत बड़ी दिक्कत है। जब हमारी लाइटिंग कम होती है उस कंडीशन में ये बोर्ड के ऊपर या तो कभी ज़्यादा लाइट कर देता है, बहुत ज़्यादा नज़र नहीं आता बोर्ड के ऊपर कुछ भी, या कभी ऐसा होता है कि फेस को बहुत ज़्यादा डार्क कर देता है। तो उसका सॉल्यूशन क्या है, यहाँ पर एक प्लस माइनस का ऑप्शन आपको नज़र आ रहा होगा। जैसे ही आप इसके ऊपर ओके करेंगे आपको एक बार खुलेगा। इस यहाँ से आप अपनी ब्राइटनेस को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। देख रहे हैं मेरी ब्राइटनेस बढ़ गई है फ़ोन की, अब मैं कम करूँगा तो ये कम होती चली जाएगी। तो आप इतनी ब्राइटनेस रखिए जिस पे बोर्ड के ऊपर रिफ्लेक्शन भी ना पड़े और बोर्ड के ऊपर लिखी हुई जितनी भी चीज़ आपको वहाँ नज़र आ रही है वो सारी क्लियरली विजिबल हों। तो मान लीजिए मैंने अपना ब्राइटनेस यहाँ पर रख दिया, इतने ब्राइटनेस पर मेरे जो हाथ पैर है, मेरा फेस है वो भी अच्छा खासा नज़र आ रहा है और बोर्ड के ऊपर सारी लिखी हुई चीज़ें भी नज़र आ रही हैं। इतने पर रोकने के बाद में अभी ये रुका नहीं है, ये आगे पीछे हो जाएगा, अभी भी ऊपर नीचे हो जाएगा, लेकिन क्या रहेगा, मुझे इसको लॉक करना है। तो लॉक करने के लिए यहाँ पर एक बटन दिया हुआ है, ये लॉक वाला बटन, इसके ऊपर आप जैसे ओके करेंगे अब ये लॉक हो गया, फोकस भी लॉक हो गया, एक्सपोजर भी लॉक हो गया। मैं इसके सामने आपको जाके दिखाता हूँ, ये वीडियो का फोकस भी कहीं नहीं जाएगा और वीडियो का जो है आपको एक्सपोजर भी कहीं नहीं जाएगा। देखिए अब आपको दिख रहा होगा, मैं इसके पास लेके आऊँ, हाथ को दूर लेके जाऊँ, एक्सपोजर एकदम सेट है। मैं इधर घूमूं या सामने घूमूं, मेरे वर्ड्स भी ब्लर नहीं होंगे पीछे बोर्ड के, एकदम फोकस में रहेंगे सारे के सारे वर्ड और एक्सपोजर भी अपना एक ही जगह पर सेट रहेगा। तो ये इसके फ़ायदे हैं। रिजोल्यूशन भी बता दिया मैंने आपको और मैंने आपको इसकी सारी चीज़ें बता दी, ऑडियो कैसे कनेक्ट करनी है, कितना रिजोल्यूशन रखना है, आपका फोकस कैसे सेट करना है, एक्सपोजर कैसे सेट करना है। उसके बाद भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे नीचे कमेंट करके बताइए, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूंगा, ज़रूर आपकी हेल्प करने की ट्राई करूंगा, क्योंकि टीचर्स हैं आप लोग, अगर इस वीडियो को देख रहे हैं या फिर लेक्चर वीडियो शूट करना चाह रहे होंगे तो आप ज़रूर कमेंट करिएगा, कोई प्रॉब्लम रहेगी आपको ज़रूर रिप्लाई करूंगा, मैं ज़रूर आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करूंगा। चलिए आज के वीडियो में इतना ही। इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक करना मत भूलना, सब्सक्राइब कर देना इसी तरह के कंटेंट के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.